हेलो बच्चो आज की क्लास में हम ओ और ओ की मात्रा वाले शब्दों तथा वाक्यों को पढ़ना सीखेंगे ठीक है ओ ठीक है पहले हम ओ का साउंड देख लेते हैं फिर हम ओ को पढ़ेंगे यह है ओ ओ का साउंड किस परकार निकलता है ओ और रा ओर ओ सा ओस ओ खली ओढ़नी ओ ठीक है अब ओ किसी वहेंजन के साथ अगर मात्रा के रूप में यूज होता है तो उसको किस परकार पढ़ेंगे उस वहेंजन के साथ ओ का साउंड मिलाकर बोलेंगे जैसे कि का पे हम ओ की मात्रा लगाते हैं जैसे यह कुछ अक्षर हमने लिखे हैं यह का ठीक है का पे देखे यह इस परकार अक्षर के आगे यह आ की मात्रा का जैसे यह होता है आ की मात्रा अगती उसके उपर यह एक इस तरह से यह हो गया अब हो गया को खा पर लगाएंगे तो ये जाओ पर इस सीथी लाइन पर लगाते हैं खो तेक है गो, Oo की मातरा है, तो Oo से मिलाके देखी, मातरा ओ की साउन को मिलाईए, का में, को, खा में लगा तो को पढ़कर प्रैक्टिस कर लेंगे फिर शब्दों को हम आराम से पढ़ लेंगे से कुछ शब्द है यह की मात्रा है सीदी लाइन प्लस बन गया टो टो पी घा पे लगी गो शा घो गया ये शाः खरगोश तोपी खरगोश अब कुछ सब शब्दों कौम पढ़ते हे ओकी मात्रा से जैसे है का तो ओकी मात्रा लगी को खा खो जा जो ता ओकी मात्रा पे तो ठीक है पा थापे लगी तो ओकी मात्रा पो ठीक है आपको शब्दों को हम पढ़ते हैं घो येड़ा घोड़ा थो थापे ओकी मात्रा है तो थो ओकी तरह मिलाके बोलेंगे थोड़ा थोड़ा मोटा छोटा होली गोली मोती रोटी होली गोली मोती रोटी टोकरी रापी के मात्रा है टोकरी लोमरी लोमरी पोटली काटोरी काटोरी धापे है तो धोला और का धोलक बोताला बोतल जोकारा जोकर दो पाहारा दो फर धोलक बोतल जोकर दो फर ठीक है यह पढ़ते हैं खूब बड़े बड़े हो जाओ जाओ है यह देखिए ओ गे खूब बड़े हो जाओ गे ठीक है कविता है यह आलू वोकी मातरा है आलू बो ला ओ की मातरा बो हो गया यह आलू बोला मुझे एकी मातरा मुझे खा लो आलू बोला मुझे खा लो सेहत अपनी खूब बना लो ठीक है सेहत अपनी खूब बना लो पालक बोली मुझे खा लो खुद को ताकतवर बना लो खुद को ताकतवर बना लो गोभी मटर टमाटर बोलें हम सब को जो खाओगे तो खूब बड़े हो जाओगे ठीक है इसको एक साथ पढ़ते हैं एक आलू बोला मुझे खा लो सेहत अपनी खूब बना लो पालक बोली मुझे खा लो खुद को ताकतवर बना लो गोभी मटर टमाटर बोलें हम सब को जो खाओगे तो खूब बड़े हो जाओगे ठीक है यह हमने ओ की मात्रा वाले शब्दों तता कवीता को पढ़ा है अब हम ओ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ते हैं ठीक है रेकिए यह है आओ अव का साउंड कीस परकार निकलता है ओ रा और ऑ रात और ऑशाधा ऑशड ऑजर ऑऊ-जार और ऑशड औजार जिक है अब देखते है किसी भी वेंढ़न पर ऑ की मात्रा किस परकार लगाई जाती है जैसे देख लेते हैं यह है ता है देखिए यह की मातरा में पता इस तरह लगता है यह ईभ इसी पर ही जब दो ब्रहां दो नाल लग गई तो यह हो गया तो और के साउंड के साथ मिला कव, खव, गव, चापे चव, ठीक है, ओ में, ओ की मात्रागर होगी तो कव, और ओ की मात्रा होगी तो कव, ये दोनों में अंतर होता है, को, कव, खव, गो, गव, ठीक है, अब हम इसके को शब्दों को पढ़ते हैं, को, आ, को, आ, पो, धा, पो, धा, तो, ये red line से जो भी, red line जो दिख रहे हैं, ये मात्रा है, ओ की, तो, लिया, तो, लिया, ये कुछ अक्छर जिन पे ओ की मात्रा हैं, उनको पढ़ते हैं, गा गो ना नो जा जो सा सो ला लो ठीक है अब कुछ अब शब्दों को हम पढ़ते हैं और प्रैक्टिस करते हैं पढ़कर के नो का यह जो मात्रा दिख रही है यह ओ की मात्रा है इस ना के साथ ओ के साउंड को मिला यह नो नो का मो का मो सी लो की बो ना खिलो ना बिचो ना तो लिया बो ना खिलो ना बिचो ना तो लिया बो ना खिलो ना बिचो ना तो लिया लोकी कचोडी पकोडी हाथोडी नोकर चौपाल चौखट चौखट चौकी दार नोकर चौपाल चौखट चौकी दार मौसी आई मौसी आई यह कवीता है इसे हम पढ़ते हैं मौसी आई गरम कचोडी लाई माता जी ने लोकी उठाई लोकी की पकोडी बनाई मौसा जी खीलोने लाएं कचोडी पकोडे शौक से खाएं नोकर दोडा दोडा आया गरम चाए साथ ले आया एक बाल फिर से पढ़ते हैं मौसी आई मौसी आई गरम गरम कचोडी लाएं माता जी ने लोकी उठाई लोकी की पकोडी बनाई मौसा जी ने खिलोने लाएं कचोडी पकोडे शौक से खाएं नौकर दोड़ा दोड़ा आया गरम चाय साथ ले आया I hope आपको O और O की मात्रा का यूज समझ में आ गया होगा तथा उसके वाक्यों और शब्दों को पढ़ना आ गया होगा Okay, Bye